गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं पिछले कल की the Hindu editorial vocabulary के रिवीजन की। हमारा पहला वर्ड था फ्रीबी। फ्रीबी का मतलब होता है मुफ्त उपहार या गिफ्ट, उसे बोला गया है फ्रीबी। अगला शब्द है फॉरमोस्ट। फॉरमोस्ट का मतलब होता है बहुत ज़्यादा अत्यधिक महत्वपूर्ण होना, इंपॉर्टेंट होना या फिर आगे की स्थिति, उसे बोला गया है फॉरमोस्ट, मतलब अग्रणी। अगला शब्द है स्कल्प्ट। स्कल्प्ट का स्कल्प्ट का मतलब होता है किसी को एक आकार देना, उसे बोला गया है स्कल्प्ट। माइक्रोन्यूट्रिएंट का मतलब होता है प्रोटीन न्यूट्रिशंस जो बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, उन्हें बोला जाता है माइक्रोन्यूट्रिएंट। पिल्फरेज का मतलब होता है छोटी मोटी चोरी करना, उसे बोला गया है पिल्फरेज। अगला शब्द है कंटेम्प्ट। कंटेम्प्ट का मतलब होता है अवमानना करना, अव अवहेलना करना, किसी की तिरस्कार करना, उसे बोला है कंटेम्प्ट। अगला शब्द है who breaks a butterfly upon a wheel. इसका मतलब होता है कोई अनावश्यक चीज़ है, अनइम्पॉर्टेंट कोई चीज़ है और उसे प्राप्त करने के लिए हम बहुत ज़्यादा कुछ ज़्यादा ही प्रयास कर रहे हैं, उसे बोला जाएगा who breaks a butterfly upon a wheel. Sledge hammer का मतलब होता है किसी को कठोरतम सजा देना या सख्ती के साथ पेश आना, उसे बोला गया है स्लेज हैमर। ट्रेंचेंट का मतलब होता है प्रभावशाली होना, बहुत ज़्यादा effective, that is called trenchant. Substantiation का मतलब होता है प्रमाण देना, एविडेंस, सबूत किसी तरह का, उसे बोला गया है सब्सटेंशिएशन। कॉन्टमेशियस का मतलब होता है अवज्ञाकारी होना, अवहेलना करना, ना मानना, उसे बोला उसे बोला जाएगा कॉन्टमेशियस। इंसिन्यूएशन का मतलब होता है किसी के प्रति किसी तरह का कटाक्ष करना, उसे बोला गया है इंसिन्यूएशन, किसी के ऊपर कटाक्ष करना, बोलना किसी के बारे में चीज चीज़ों को। एग्रीव्ड का मतलब होता है व्यथित, दुखी या पीड़ित। स्करिलस का मतलब होता है अभद्र शब्दों का यूज करना, गलत शब्दों का, अमर्यादित शब्दों का यूज करना, उसे बोला गया है स्करिलस, मतलब एकदम से ऑफेंसिव वर्ड्स बोलना बोलना। ल्यूमिनरी का मतलब होता है ऐसे व्यक्ति जिन्हें अपनी फील्ड में, अपने विषय में बहुत ज़्यादा जो एक्सपर्ट एक्सपर्टीज एक्सपर्टाइज हो, जो बहुत ज़्यादा दक्ष होना अपने क्षेत्र में, उसे बोला गया है ल्यूमिनरी। डिसएन्चैंटमेंट का मतलब होता है किसी चीज़ के प्रति हमारा मोह भंग हो चुका हो, हम किसी चीज़ से मायूस हैं, निराश हैं, उसे बोला गया है डिसएन्चैंटमेंट। रिमोर्स का मतलब होता है हमें किसी बात को लेकर पछतावा है, उसे बोला गया है रिमोर्स, पछतावा करना। और हमारा लास्ट वर्ड था अनवारंटेड। अनवारंटेड का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो कि गैर कानूनी हो, अनुचित हो, गैर ज़रूरी, अनुचित होना, उसे बोला गया है अनवारंटेड। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thanks for watching.